हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल BE Topper में। फ्रेंड्स, इस छोटी सी वीडियो के माध्यम से हम 20 ऐसे प्रश्न आपको बताने वाले हैं जो आपके आने वाली परीक्षा RRB NTPC और RRC GROUP-D के परीक्षा में काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि ये 20 प्रश्न वे हैं जो रेलवे अब तक कई सारी परीक्षाओं में बार-बार पूछ चुका है दोस्तों। तो इन बीसों प्रश्न को आपके लिए देखना काफ़ी इंपॉर्टेंट है ताकि आपको लेवल पता चल सके और उन क्वेश्चन से जुड़े हुए और भी क्वेश्चन आप तैयार कर सकें। तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें दोस्तों, और वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए हमारे इस वीडियो को लाइक करके शेयर जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें ताकि जब भी आगे और भी वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर वन है हमारा, मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशा था। तो ये काफी बार पूछा गया है दोस्तों, और मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशा था तो आपको बीसों प्रश्न का साथ साथ आपको आंसर भी करते जाना है कमेंट बॉक्स में। तो फटाफट पहले क्वेश्चन का आंसर कमेंट बॉक्स में आंसर कर दें, ए बी सी डी कौन सा ऑप्शन सही है यहाँ पर। क्वेश्चन नंबर वन का जो सही उत्तर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, रेयान। रेयान जो है दोस्तों वो मानव निर्मित प्रथम कृत्रिम रेशा था, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी यहां पर सही हो जाएगा। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है हमारा, देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, किसी एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच मान कितना होता है। तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, आप लोग फटाफट आंसर करें कि एक सामान्य व्यक्ति के रक्त का पीएच मान कितना होता है। सभी लोगों को उत्तर देना है कमेंट बॉक्स में हर एक क्वेश्चंस का, और वीडियो के एंड में आपको बताना है कि टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपको सही गए हैं। क्वेश्चन नंबर टू का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर सही है, 7.35 से 7.45 के बीच रक्त का पीएच मान होता है एक सामान्य व्यक्ति का, ठीक है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अगला सवाल हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, देखिए जीन शब्दों का प्रतिपादन किसने किया। आपने सुना होगा जीन, जीन शब्दों का प्रतिपादन किसने किया आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, आप लोग क्वेश्चन नंबर थ्री डालिएगा, A B C D right answer comment करें आप लोग। जीन शब्दों का प्रतिपादन किसने किया, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन बी यहां पर सही है, जोहान्स ने। जीन शब्दों का प्रतिपादन किसने किया, जोहान्स ने। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर चार, देखिए क्वेश्चन नंबर चार देखिए क्या कर रहा है, बिशप शब्द किस खेल से संबंधित है। आप लोगों ने शायद पहली बार सुना होगा इस शब्द को, तो ऐसे ही प्रश्न पूछता है रेलवे अक्सर, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर दें आप लोग, सभी लोग आंसर भी करते रहे कमेंट बॉक्स में। क्वेश्चन नंबर फोर का राइट आंसर यहाँ पर आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, शतरंज से संबंधित है बिशप शब्द, ठीक है। आप लोगों में से कई काफी लोग शतरंज खेलते होंगे तो उनको ये नाम पता होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पांच की तरफ। देखिए क्वेश्चन नंबर पांच क्या कह रहा है यहाँ पर, लोहे की सुई, लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, इस परिघटना का कारण क्या है। क्वेश्चन नंबर पांच का उत्तर दें। यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है, श्यानता, गुरुत्वीय त्वरण, पृष्ठ तनाव, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर करें आप लोग।
चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव का जो राइट आंसर है दोस्तों आपका ऑप्शन सी सही है यहाँ पर। पृष्ठ तनाव के कारण लोहे की सुई पानी की सतह पर तैरती है, ठीक है। इस परिघटना का कारण क्या है? पृष्ठ तनाव की वजह से। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर छह हमारा। देखिए क्वेश्चन नंबर छह क्या कह रहा है, किसी खेल का परिसर डायमंड कहलाता है। बताएं किस सॉरी किस खेल का परिसर डायमंड कहलाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स का राइट आंसर दें आप लोग। क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही उत्तर आपका ऑप्शन बी यहां पर सही है, बेसबॉल। बेसबॉल का परिसर यानी कि जो खेलने का ग्राउंड होता है दोस्तों उसको क्या कहते हैं? डायमंड। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर सात है हमारा। देखिए क्वेश्चन नंबर सात क्या कह रहा है यहाँ पर, किस युद्ध में किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, रेलवे में कई बार पूछा गया है, किस युद्ध से भारत में मुगल राज्य की नींव पड़ी। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सात का जो राइट आंसर है वो हो जाएगा आपका ऑप्शन ए सही है, तालीकोट का युद्ध। तालीकोट का युद्ध से ही मुगल राज्य की नींव पड़ी भारत में। अगले सवाल की ओर मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर आठ। देखिए क्वेश्चन नंबर आठ क्या कह रहा है, चांदी का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क से किया जाता है। बहुत ही अच्छा प्रश्न है, क्वेश्चन नंबर आठ का आंसर दें आप लोग। क्वेश्चन नंबर आठ का जो राइट आंसर है दोस्तों वो है आपका ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर सही है, अर्जेंटाइट। अर्जेंटाइट के कारण ही चांदी का निष्कर्षण मुख्यतः किस अयस्क किया जाता है? अर्जेंटाइट से। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर नौ हमारा देखिए क्या कर रहा है। क्वेश्चन नंबर नौ है एम एस वर्ड, कंप्यूटर से क्वेश्चन है। एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल रंग, लाल लहर का निशान दर्शाता दस, निशान क्या दर्शाता है, ठीक है। एम एस वर्ड में, एम एस वर्ड डॉक्यूमेंट में अक्षरों के नीचे लाल लहर का निशान क्या दर्शाता है। आपने अक्षर देखा होगा, अगर आपने एम एस वर्ड यूज़ किया होगा, उस पर डॉक्यूमेंट तैयार किया होगा, तो कोई कोई क्वेश्चन या कुछ भी आप टाइप करते हैं तो उसके नीचे एक लाल पट्टी सी पड़ जाती है, तो उसका क्या मतलब होता है यही यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी यहाँ पर सही है, स्पेलिंग में त्रुटि, बी ऑप्शन इसका सही है। इसका कारण यही होता है कि स्पेलिंग में त्रुटि है यहाँ पर। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर दस। देखिए क्वेश्चन नंबर दस क्या कह रहा है, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन है। क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर दे, बहुत ही कॉमन सा क्वेश्चन है, सभी को राइट आंसर देना है और ये प्रश्न कई बार पूछा गया है रेलवे द्वारा। क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही है, राष्ट्रपति, ठीक है। भारत का, भारत सरकार का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति होता है। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह है हमारा। देखिए ध्यान से सुनिएगा और उत्तर सभी लोगों को देना है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, विश्व मौसम विज्ञान संगठन कब अस्तित्व में आया?
क्वेश्चन नंबर 11 का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, 1950 में विश्व मौसम विज्ञान संगठन अस्तित्व में आया, ठीक है, 1950 में। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 12 है। देखिए क्वेश्चन नंबर 12 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है? सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी कौन सी है निम्नलिखित में से? आपको उत्तर देना है, फटाफट आप लोग कमेंट करें दोस्तों। मैं बार बार क्वेश्चंस का नंबर बताता हूं, 12 नंबर क्वेश्चन है, इसका उत्तर देंगे। क्वेश्चन नंबरिंग मैंने नहीं किया है, अगले वीडियो में मैं नंबरिंग करके लेके आऊंगा ताकि आपको याद रहे कि किस नंबर का क्वेश्चन मैं कर रहा हूँ आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 का आंसर करें आप लोग। क्वेश्चन नंबर 12 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, आरावली पर्वत श्रेणी सबसे प्राचीन पर्वत श्रेणी है दोस्तों। कॉमन सा क्वेश्चन था, सभी को पता होगा। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 है, आप लोग ए बी सी डी जो आपको सही उत्तर लगे आप लोग करना। 13 नंबर क्वेश्चन है, मंदिर निर्माण कला का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? 13 नंबर का राइट आंसर दें आप लोग। क्वेश्चन नंबर 13 का जो सही उत्तर है वो है आपका ऑप्शन ए यहाँ पर सही है, गुप्त काल में। गुप्त काल में मंदिर निर्माण का जन्म सर्वप्रथम कब हुआ? तो गुप्त काल में मंदिर निर्माण का जन्म हुआ। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 का उत्तर दें आप लोग। पेट में भोजन को पचाने के लिए निम्नांकित में से किसकी खास आवश्यकता होती है? उत्तर दें आप लोग क्वेश्चन नंबर 14 का। क्वेश्चन नंबर 14 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, एंजाइम। पेट में भोजन को पचाने के लिए किसकी सबसे ज्यादा खास आवश्यकता होती है? एंजाइम की, ठीक है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 15। 15 का उत्तर देना आप लोग। क्वेश्चन नंबर 15 है, अर्थशास्त्र में नोबेल पुरस्कार पाने वाले प्रथम भारतीय कौन है? बताएं। चार ऑप्शन दिया गया है, आप लोग बताएं कि अर्थशास्त्र में प्रथम नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय कौन है। क्वेश्चन नंबर 15 का जो राइट आंसर है ऑप्शन बी सही है, अमर्त्य सेन। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 है, विश्व में उन ऊन का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला देश है। क्वेश्चन नंबर 16 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, ऑस्ट्रेलिया। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 17, कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है? बहुत ही इजी, बहुत ही कॉमन और काफी बार पूछा जाने वाले प्रश्न। कंप्यूटर से अगर बनता है तो कई बार इसे क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कंप्यूटर के जनक किसे कहा जाता है, या फादर ऑफ कंप्यूटर किसे कहा जाता है, कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है, या कंप्यूटर के आविष्कारक कौन है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, चार्ल्स बैबेज। काफी लोगों का पता, पता है और सभी का उत्तर सही होना चाहिए, सभी लोगों ने उत्तर किया होगा कमेंट बॉक्स में। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 देखिए क्या है, कौन सी नहर बाल्टिक सागर को उत्तरी सागर में मिलाती है?
क्वेश्चन नंबर 18 का राइट आंसर ऑप्शन सी सही है, कील सागर, कील सागर। अगला सवाल है कील नहर। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 19। देखिए क्वेश्चन नंबर 19 क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किस निकाय की अध्यक्षता गैर सदस्य करता है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, देखते हैं कितने लोगों का उत्तर पता है। सभी लोग फटाफट क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। क्वेश्चन नंबर 19 का राइट आंसर ऑप्शन डी सही है, राज्यसभा। ठीक है, राज्यसभा निकाय की अध्यक्षता गैर सदस्य करता है। अगला सवाल है क्वेश्चन नंबर 20 और ये लास्ट क्वेश्चन है इस सेशन का। क्वेश्चन नंबर 20 है, सभी लोग उत्तर देना इसका। निम्न में से कौन भोज्य पदार्थों की शुद्धता की गारंटी देता है? हो, होलमार्क, एग मार्क, बुल्क मार्क या आईएसआई मार्क? बताएं। क्वेश्चन नंबर 20 का उत्तर दें दोस्तों। और ये सेशन अगर आपको पसंद आए हो दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो इस वीडियो का पीडीएफ फाइल अगर आप चाहते हैं इस क्वेश्चन का तो हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से हमारा ग्रुप ज्वाइन कर लें। आपको पीडीएफ फाइल वहां पर विथ आंसर मिल जाएगा, बाद में इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं। और इस सेशन को लाइक जरूर करें दोस्तों, लाइक करेंगे तो हमें पता चलेगा कि आपको ऐसे ही कंटेंट और भी चाहिए, आपको पसंद आए कंटेंट। और आगे भी अगर ऐसे ही कंटेंट चाहते हैं तो वीडियो के कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताइएगा कि सेशन बहुत ही अच्छा है और भी सेशन लेके आइए। तो बहुत सारे प्रीवियस के क्वेश्चन सभी पड़े हुए हैं, ग्रुप डी में भी बहुत सारे प्रश्न पूछे गए तो जो अभी हाल में परीक्षा हुई थी, तो आप लोग कहेंगे तो मैं बहुत सारी वीडियो आपके लिए प्रोवाइड कर सकता हूँ। बशर्ते इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लें। क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर ऑप्शन बी सही है, एग मार्क। तो इसी का सेशन को समाप्त करते हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा दोस्तों। लाइक से हमें पता चलेगा कि आपको एक वीडियो पसंद आई है नहीं पसंद आई। Thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।